नमस्कार दोस्तों, fast news daily में आप लोगों का स्वागत है। आज के ज़माने के हिसाब से चलना है तो जितना अपने आप को खूबसूरत बनाना ज़रूरी है, उतना ही अपने दिमाग को तेज करना ज़रूरी है। ऐसे में आपको दिमाग और बॉडी के बीच संतुलन बनाकर चलना होता है, ताकि आप आज के ज़माने के साथ खुद को फिट रख सकें। लेकिन बात यही नहीं रुकती है, क्योंकि आप खुद को बहुत ही ज़्यादा फिट रखने की कोशिश करते हैं, लेकिन आपकी कुछ आदतें आपको पीछे छोड़ देती हैं। आदतें जल्दी नहीं छूटती, लेकिन अगर आदतें अच्छी होती हैं तो आपको काफ़ी राहत मिलती है। वहीं दूसरी तरफ आदत अगर गलत होती है तो आपकी लाइफ बर्बाद होती है। बता दें कि आपकी रोज़मर्रा की लाइफ में कुछ ऐसी चीज़ें घटित होती हैं जिनकी वजह से आपके दिमाग पर खूब असर पड़ता है। ऐसे में आप डिप्रेशन के शिकार भी हो जाते हैं। जी हाँ, रोज़मर्रा की अस्वस्थ आदतों और खान पान में पौष्टिकता की कमी के साथ ही शारीरिक सक्रियता की कमी के कारण दिमाग कमज़ोर हो रहा है। दिमाग कमज़ोर होने की वजह से आप चीज़ों को भूलने लगते हैं। कभी कभार भूलना तो अच्छा होता है, लेकिन अगर आपकी ये आदतें रोज़ाना बढ़ती जाए तो समझ जाइए आपका mind कमज़ोर होने लगा है। ऐसे हालत में आपको अपना खास ख्याल रखना चाहिए। तो चलिए जानते हैं कि आपको कौन सी तीन आदतों की वजह से आपका दिमाग कमज़ोर हो जाता है। दोस्तों, एक छोटी रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे नया वीडियो का अपडेट आपके यहाँ पहुँचता रहे सबसे पहले। नंबर एक, कम या ज़्यादा सोना। जी हाँ, सोने का हमारे दिमाग पर बहुत ही ज़्यादा असर पड़ता है। अगर आप ज़्यादा सोते हैं या कम सोते हैं तो इसका असर भी आपके दिमाग पर पड़ता है, जिसकी वजह से mind की नसें कमज़ोर होने लगती हैं और तो और आपकी memory भी कम होने लगती है। नंबर दो, ज़्यादा मसालेदार खाना। अगर आप ज़्यादा मसालेदार खाते हैं तो आपके लिए दिक्कत हो सकती है, क्योंकि मसालेदार खाने का सबसे बुरा असर आपके दिमाग पर पड़ सकता है। मसालेदार खाने की वजह से दिमाग अपनी क्षमता धीरे-धीरे खोने लगता है। ऐसे में आपकी memory और समझने की क्षमता भी कम हो जाती है। नंबर तीन, नशा करना। नशा करना हेल्थ के लिए बेकार होता है। बता दें कि नशा किसी भी तरह का क्यों ना हो, वो आपके दिमाग पर असर डालता है, फिर चाहे नशा प्यार का ही क्यों ना हो। research भी यही कहता है कि दिमाग को कमज़ोर करने में नशा महान काम करता है। दोस्तों, अगर आपको स्वस्थ रहना है तो इन तीन आदतों से आपको बचना चाहिए। दोस्तों, इनमें से आपको सबसे ज़्यादा कौन अच्छा लगा आप हमारे comment बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।